Gcam install करना is probably the best thing जो आप अपने poco x3 के साथ कर सकते हो। Poco x3 बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है, आप सभी को पता है, इसका कैमरा भी डिसेंट सा है, अच्छा सा है। बट अगर आप Gcam को इंस्टॉल करते हो या फिर Google Camera को इंस्टॉल करते हो तो आपका एक्सपीरियंस जो है वो काफ़ी ज़्यादा एनहेंस्ड हो जाता है। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे Gcam या फिर Google Camera को अपने poco x3 में इंस्टॉल कर सकते हो। सो गाइस, उसी के साथ साथ ही मेरा नाम है शरद श्रीवास्तव और आप देख रहे हो tech to review चैनल। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, अपने poco x3 में अगर आपको Gcam install करना है तो यहाँ पे आपको दो फाइल डाउनलोड करनी पड़ेंगी। सो गाइस, इन दोनों फाइल का जो यहाँ पे लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। एक फाइल तो है आपकी APK, दूसरी फाइल है डॉट XML file. तो आप उन दोनों को डाउनलोड कर लीजिए नीचे दिए हुए लिंक से, और लिंक आपको कॉमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा। उसके साथ साथ गाइस, यहाँ पे इन दोनों फाइलों को डाउनलोड कर लेने के बाद हम जाएंगे फाइल मैनेजर में। फाइल मैनेजर में जाने के बाद आपको यहाँ फोल्डर वाले आइकन पे क्लिक करना है ऊपर। उसके बाद आपको डाउनलोड में जाना है, तो यहाँ पे आपको आपकी दोनों फाइलें मिल जाएगी जो आपने डाउनलोड की होंगी। तो यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे Gcam। तो यहाँ पे हम इंस्टॉल कर लेते हैं, चलिए इसको। तो गाइस, यहाँ पे हमारा Gcam जो है वो इंस्टॉल हो गया है। अभी हमें क्या काम करना है, Gcam को नहीं ओपन करना है, यहाँ पे बैक पे आना है और यहाँ पे आप देख सकते हो config7.xml file है। इसको हम यहाँ पे देर तक दबाएंगे और हम फिर यहाँ पे मूव पे क्लिक कर देंगे। फिर हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे अपना internal storage. Internal storage select करने के बाद हमें यहाँ पे मोर वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे क्रिएट फोल्डर पे जाना है। अब हम यहाँ पे Gcam का एक फोल्डर क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो जिस तरीके से मैंने Gcam लिखा है आपको भी Gcam लिखना है। उसके बाद ओके पे क्लिक कर दीजिए। ओके पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे एक Gcam का फोल्डर बन गया, आप उस पर क्लिक कीजिए। उस पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से मोर पे दबाना है और फिर से क्रिएट फोल्डर पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे कॉन्फिग, Configs7 यहाँ पे लिखना है आपको। तो जिस तरीके से मैंने लिखा है आपको भी उसी तरीके से लिखना है। फिर आप ओके पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद हम उस config7 folder के अंदर जाएंगे, फिर हम यहाँ पे उसको हमारे XML file को यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हो किस तरीके से ये हुआ। उसके बाद अब आप यहाँ पे सीधा चले जाइए अपने Google Camera को आप यहाँ पे लॉन्च करेंगे। आप यहाँ पे परमिशन दे दीजिए, आपको जो जो नेसेसरी परमिशन लगती है आपको देना चाहिए। अब देख सकते हो जैसा कि यहाँ पे मेरा जो Gcam वो यहाँ पे वर्क कर रहा है। तो अब मैं यहाँ पे क्या काम करता हूँ, डबल टैप करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो चूज़ कॉन्फिग का ऑप्शन आ गया है। मैंने डबल टैप यहाँ ब्लैक वाले सेक्शन में किया, तो एक बार फिर से देख लो अगर आपको नहीं समझ में आया।
अगर आपका नहीं शो करता है यहाँ पे Config file तो यहाँ पे आप इस पे दबाइए और आपका Config file जो है वो शो कर जाएगा। अगर आपका फाइल नहीं शो करता है तो मेरे भाई आपको फिर से जो है आपको रीनेम करके फोल्डर क्रिएट करना होगा या फिर उसी फोल्डर को रीनेम करना होगा। आपने शायद गलती से कोई नाम गलत लिख दिया होगा, एक लेटर ज़्यादा या एक लेटर छोटा लिख दिया होगा, तो उस बात का आपको ध्यान रखना है। फिर आपको रिस्टोर पे क्लिक करना है और आप देख सकते हो ये हमारा Gcam जो है इंस्टॉल हो गया, वर्क भी कर रहा है। अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देख रहे हो तो आपको कुछ ना कुछ तो इस वीडियो में अच्छा लगा ही होगा। सो गाइस प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और गाइस अगर आपको ऐसी Poco X3 related videos देखने हैं तो मेरे चैनल tech To Review को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। उसके साथ साथ गाइस यहाँ पे हम मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। Till then stay safe, please wear a mask. This is Srivastava signing off.
Push me down to the ground. What goes around comes around. You won't put the flame out. You can't get to me. Say what you wanna say. Go take it all away. But I'm here to stay. No, you can't get to me.